उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीम केशव मोर्य पाँच जिन से दिल्डी मेडेरा डाले गोगी का विकल्प बनाने के लिए राष्ट्री अध्यक्ष का पद्दी आ जा सकता है योगी को कैसे डाउन किया जाए या तो केंदर में बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है जिसमें राष्ट्री अध्यक्ष का नाम है इसलिए उन्हें दिल्ली रोका गया या फिर राज्यक्ष के अंदर यानि कि उत्तर प्रदेश में उनका जो केविनेट स्ट्रिटस है उसको भढ़ाया जाए जिसमें प्रदी जैस देख रहे हैं केशव मोरे के अलावा भी भाजपा के राष्ट्रे अध्यक्ष बनने की जौड़ में कई दिग्ज़ हैं लेकिन केशव उस मामले में फिट बैठ रहे हैं क्योंकि इवाद देश के सबसे बड़े सियासी राजजी यानिकि उत्तर प्रदेश और मूल OVC माल केशव परसाद मोरे केवल बील संतोष जेपी नड़ा से ही मिलते हैं उनकी मुलाकात केंद्री मंत्री केंद्री रक्षा मंत्री राजनास सींग और ग्रह मंत्री अमिश्चा से बिलागा तो ऐसा माना जा रहा है कि केशव परसाद मोरे को लेकि भाजपा खासा कुछ सोच चुक्त मोरे को सब्सक्राइब ही है और पाप्रा एक साथ रखेंगी नहीं रखेंगी यह मुश्किल लगता है ऐसे में जिस तरह से कारीकाल 30 जून 2024 को पूरा हो रहा है और भाजपा से पहले राश्चे अद्री को चुनना सासी है तो हलांकि 2024 की जन्वरी में नड़ा का कारेकाल पूरा हो गया था लेकिन लोगसभाग चुनाओ के चलते कारेकाल को तीजुन तक पड़ाया गया तो अब यह का जा रहा है कि जिन चेहरों का नाम राश्ट्री अज्यक्स के लिए आगे चल रहा है उनमें केशो परसाथ मोरी पाइदा उन्हें हरियाना चुनाओं में हो सकता है केशो के अलावा राश्ट्री अध्यक्स की पग्द में चार और नाम हैं जिसमें राश्ट्री महासरची विनोवत्तावडे का नाम भी है फिलाल वो बिहार के प्रभारी है पिछड़े समुतायक है और तीसरा नाम जो है और प्रदेश में केशो परसाथ को बड़ी बूमिका दी जा सकी अगर बैस सेंटरल की पॉलिटिक्स में नहीं आते हैं तो उन्हें P.W.D. यानि की तर्लिन निर्वाण विभाग की असरी जिम्मेदारी दी जाए यह विभाग पहले जितन पसाद के पास था अब वो केंदर मंत्री बना दी गे इसके चलते हैं विभाग खाली हुआ है योगी की पहली सरकार में यह विभाग केशोग साथ मोरे के ही पास था फिलहार उनके पास डूरल डवलप्मेंट है अब सारी चीज़े यह हैं कि प्रदेश का प्रदेश का प्रदेश अद्यक्स बनाया जा सकता है क्योंकि भुफिंद्र चौदरी और संट्रन की महा मंत्री धर्बालने के इंद्री नर्फरत्तों के सामने हार की जिम्मेदारी लेते हुए स्ट्रीपे की पेश्चस की है लेकिन अभी स्विकार नहीं किया जा सकता है कि कुछी दिनों में यूपी में हार का भाजपा जो है वो आकलन करेगी सरकार और सनिफट की लोगों के साथ इस वक्तों निफ्टी को फिकार किया जा सकता है इसलिए भी देरी हो रही है कि अभी तक अध्काल के अंदर में मोजी सरकार बनी है राच्टेश भी मंत्री बन गए इसलिए पार्टी उपर से बदलाव करेगी और कोई बीजेपी को तगड़ा जहटगा लगा केशव लोजाग तोला सत्रा में प्रजेश भाजपा ने उस चुनाव में चार सो तीन में से तीन सो पच्चीस सीटें जीत करेपिहास रचा था तो सबसे बड़ी बात हैं कि सपा और कॉंग्रेस ने अभी जो चैलेज भाजपा को दिया है आने वाले समय में और बड़ा खत्रा हो सकता है इसलिए बीजेपी इस खत्रे को मोल नहीं लेना चाहेगी और OBC समुदाई को कुछ करने के लिए कुछ भी कर सकती है तो यह भी म बोधी शाज इस तरीके से चौकाते हैं उसमें कुछ अलग हो सकता है केश्व परसाद मोरी ने 2017 में बीजेपी की यूपी में सरकार बनाई थी अध्यक्स रहते वे लेकिल यह नहीं बनाया गया परन्तो 2022 वाले चुनाव में सिरादू विदानसवा से लड़े तो अपना द दुबारा जब मुख्यमंतरी बनते हैं तो इसे में आप समझ सकते हैं कि केश्व परसाद मोरीय का भाजपा में क्या प्रभा और कद्ध हैं कौशाम भी जिले के रहने वाले हैं संग और भाजपा में वो चहरा हैं जो हिंदुत्तों के पॉलिटिक्स का प्रमुक हिस्सा ब रहे हैं और तंग मतलब RSS और गोरक्षा अभियान में भी सक्री रहे हैं तो केश्व परसाद मोरीय की एक छवी है और उसको भाजपा कहां रखती है कि मिचले इस तरसे शुरू करके वेक्ति उपर तक पहुंचता तो भाजपा अलगतर है कि मैसेज देने की कोशिश करेग केश्व परसाद मोरीय के रात्य दिश्व बनाए जाते हैं तो उसका फाइदा उनको राजपान समयत पूरी हिंदी पट्टी में एक बड़ा बड़ा उनको पहचान मिलेगी क्योंकि उनकी जाती जुड़ा सोरी यूपी ही नहीं आसपास के प्रदेशों में भी हैं इन जा जो है वो शुरुआत में लगातार दो सुना वहारे लेकि 12 में शिरादू में जीते 17 में जीते और 2014 में वो फूलपूर की लोगस्वा सीट से उमीदवार बनाए गए और उस वक्त पे 14 में सांसत बने थे तो ये वो सीट है जहां पहली बार नहरू सांसत बने थे और इस सी में आगे बढ़ाया जा रहा है या भाजपा किसी नए विकल्प पर विचार कर रही है आप हमें कमेंट करके बताएं वीडियो को लाइक शेयर करें धन्यवाद